शाम दा समा इस तरह दा हुंदा है कि साड़ा कुछ तिखा करारा चटपटा खान नो दिल करदा है ते उस चक्कर विच असी बारों बहुत कुछ खा जान दे हां जेडा सेहत लई चंगा नहीं हुंदा आओ एक बहुत ही सौखी ते ताकतवर जई रेसिपी बनाईए सत शिर्यकाल जी मैं हां डॉक्र गगन प्रीत कौर ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयरवेदिक रसोई आज असी अपनी रसोई दे विच शाम दी पुख लई एक बहुत ही वदिया चटपटी जी रेसिपी बनावांगे जी नू बनाउना बहुत सौखा है ते इनू असी स्टोर करके भी रख सकते हां एक किन्नी फाइदे मन्द है ए जानन लेई वीडियो नू आंध तक जरूर वेखना एस रेसिपी नू बनाउन दे लेई सानु चाएदिया हन खिलना एनू राइस पफ्स या धान की खील वी कहनदे हन लावा या लाई वी आख दे हन पुन्ने होई छोले लेने हन एवी असी बराबर मात्रा दे विच ले सकते हां खिलना बहुत हलकिया हुन दिया हन ते छोले थोड़े जे काट ले लमांगे पार विच लगपग एकको वर्गे होंगे एस रेसिपी ले तुसी छांड के थोड़ा बहुत चिलका उतार सकते हो अगला जड़ा इंग्रेडेंट है ओ है मुंगफली मुंगफली असी दो वड़े चम्मच या वी ग्राम दे लागपग थोड़ी जे लेलानी है समगरी नू एकवरी दुबारा देख लेंदे हा खिलना लईया हन पुन्ने होई छोले ति थोड़ी जे मुंगफली ए चीजा लागपग साधी रसोई दे विच मजूध हुन दिया हन नई ता सानू बहुत ही असानी नाल साधी नेड़े ही मिल जान दिया हन आओ विदी दी शुर्वात कर दे हा एक पैन लेके ओदे विच एक चम्मचसी सरोंधा तेल पालवांगे थोड़ा जा वड़ा चम्मचसी सरोंधे तेल दा लवांगे एनू गरम होंदे लई राख देांगे जिना नू ज्यादा गरमी दी तकलीफ है ओ एथे देसी कीनाल वी एनू रोस्ट कार सकदे हन आज दी चेड़ी रेसिपी है इस सावन मा बारिश दे महीन्या लई वी बहुत उत्तम है क्योंकि एहे तेल वाली वी है थोड़ा बहुत एदे वीच खटा, नमकीन, मिठा, सब कुछ जाएगा ते एसे तरहन दा पोजन सानू बारिश दे दिना दे वीच करना चाहिदा है साड़ा जड़ा तेल है ओ गरम हो गया होन असी सब तो पहला एदे वीच मुंगफली नू रोस्ट कार लवांगे क्योंकि मुंगफली बिलकुल कच्ची लई है ते उनू पुनन दे लई थोड़ा समा लगगेगा सारी रेसिपी नू बढ़ान दे लई गैस नू सिम ही रखना है मुंगफली सस्ती है पर बदामा जिननी ताकत रखती है बहुत वद्या मात्रा ते विच एदे अंदर प्रोटीन मिलदा है चंगी क्वालिटी दा फैट वी एदे अंदर हुनदा है फॉलेट, कॉपर, मेगनीशियम वरगे बहुत सारे नूट्रियंट्स हुन दे हन ते बहुत ही शरीर नू मजबूत बढ़ान वाली चीज है गर्मी विच जे तुसी एदी ज्यादा वर्तो करना चौन दे हो ता पेके करो रात नू पेके रख दे हो फिर किसे भी रेसिपी दे विच पा सकते हो या इसे तरह गुड़दे नाल खा सकते हो खून दी कमी ते कमजोरी वाले मरीजा लई भी बहुत वदिया है पर जदो असी रोस्ट करके खा रहे हैं ता असी एदी मात्रा थोड़ी काट लैनी है गर्मी दे ही से मुंफली काफी रोस्ट हो गई असी नू बार नहीं कडना एहोर रोस्ट हुन दी जाएगी पर नाल ही असी छोले भी पादन दे हाँ ओना नू वी वदिया तरीके नाल रोस्ट कार लवांगे छोले जड़े ने इनना बारेता सी बहुत वार गाल कर दे ही रहन दे हाँ आइरन रिचने प्रोटीन रिचने खून दी कम जोड़ा दी मजबूती ते शरीर दी ताकत दे लई बहुत वदिया है पार्क टॉना कई वर्स अनू बिमारियां करके जरूरी हो जान्दा है कई वर्स आड़े शरीर दी लोड हुन दी है पर अकसर असी देख दे हाँ कि जदों वी पार्क टॉन दे हाँ तक कमजोरी बहुत ज्यादा आ जान्दी है ते असी हो दे विच काम्याब नहीं हुन दे एस तरह दी जड़ियां रैसिपीज ने इसाड़े मनोबल नू डिगन नहीं दिन दियां ते साड़ी ताकत नू बनाई रख दियां हन। होण असी एदे विच स्वाद नू सार मसाले पाद्यांगे थोड़ा जा नमक सैंदा पाया है लाल मिर्च पाई है जीरा पाउडर पारे हां अमचूर दा पाउडर पारे हां ते थोड़ी जई हल्दी पाई है तारे मसाले नू चंगी तरा मिकस कार लवांगे थोड़ा जासी एदे विच काला नमक भी पावांगे असी जित्थे मीद ए मौसम दी दिन चर्या बारे गल किती है पंजाबी सेहत संसार विच उथे दस्या वी सीकी मीद ए मौसम विच काला नमक जरूर खाना चाइदा है इस आनों बहुत फाइदा करदा है, तह एदे विच भी असी काला नमक पावांगे, ओ वीडियो तुसी डिटेल दे विच ओधर जाके देख सकते हो, एक मिंट रोस्ट करके असी सारे मसाल्या नों पका लवांगे, ए एनना टेस्टी नमकीन बनेगा कि उस तो बाद तो आनों पावांगे, खिला नों असी सबतों अखीरते पाणा है क्योंकि इनना नों सबतों काट सेक दी जरूरत है, ज़दों तक ये क्रिस्पी नई हो जान दियां, दो तो तिन मिंट ले असी इनना नों हो रोस्ट कर लवांगे, ए रेसिपी बहुत जल्दी बन जान वाली है, इन वी दिन बिल्कुल भी खराब नहीं हुंदी। बच्चया नू भी स्कूल दे विच फ्रूट ब्रेक दे तौरते दित्ती जा सकती है ते ओफिस विच वी लजाई जा सकती है। खास करके ओना लोकान ली बहुत पदिया है। इनना नू मिठा काट पसान दोंदा है ते नमकीन ते करारियां चीजा ज्यादा पसान दोंदी हैं। तुसी कारदे पीस से होई मसाले अपने स्वाध अनुसार एदि अंदर पा सकते हो। ते जेडे बच्चे चिप्स, कुरकु अगे ओधों हेल्दी ओप्शन चूज करन दी जरूरत है। गल्त चीजनाल जदोंसी पेट पर दे हां तब वार वार पुख लग दी है। जिस चीजनाल असी पेट पर होंदा है ओ शरीर नू कोई पोशन भी नई दिन दी। इस करके वार वार खान करके पार ता वददा ज जानदा है। इस तरह दियां चीजना थोड़ियां खादियां जानदियां हन। पुख नू छेती नई लगण दिन दियां ते जिन्नाव यसी खान दे हां उन्ना ही सानू पोशन मिलदा है। हाई बीपी दे पेशन्ट काट नमक मिर्च मसालया नाल इस रेसिपी नू ले सक करदा है। असी या ता चान अल रासिया बिस्किट खालन दे हां या फिर कोई बारों तली चीज खान दे हां। ओस टाइम ते इस तरह दी चीज जे खाले ये ता असी पारवदान तो बच सकते हां पोशन लेंदे विच काम्याब हो सकते हां। ये जड़ा ड्राय नमकीन है एनू असी थोड़ा जा ठंडा करके किसे भी कंचते जार दे विच एर टाइट बंद करके रख सकते हां एक खराब नहीं होएगा। एनू होर स्वाद बनाओन दे लई असी ये दी चाट त्यार करांगे। एदे विच एक छोटा प्याज बरी कटके पालमांगे। एक सेब कटके पालेया, आजकल सेब भी हलके खटे हां तो वी एदे विच बहुत स्वाद लगगनगे। अनार भी थोड़ा जा असी एदे अंदर पा रहे हां ते कीवी नू कटके वी एदे अंदर पालेया है। तक खटे मिठे फ्रूट्स दा जड़ा कॉंबिनेशन है वो ब मिक्स कार लवांगे। तुसी एदे विच थोड़ा बहुत नमक मसाला अपने हिसाब नाल होर पा सकते हो। मैं इन्हों होर ज्यादा टेस्टी बनाओं दे लई एदे विच हरी चटनी पा रहे हां। यह चटनी कारविच्छी त्यार किती है। प्याज, टमाटर, पुदीन बहुत ही हेल्दी है। सारियां जडियां क्रेविंग्स ने उखतम कर दिन दी है। चाप पीन दा दिल करदा होवे, कोई मसालेदार चीज खान दा दिल करदा होवे, एक हालो नुकसान कोई नी फायदा है। एक होर फायदा बहुत वड़ा है कि शाम दी पुख नू मारना नहीं चाहिए दा क्योंकि जदो असी शाम दी पुख मार लेंदे हां तासी रात नो डिनर हैवी कर दे हां हमेशा, ओ हैवी डिनर भी बिमारियां दा कर है, इस करके शाम दी पुख दे विच थोड़ा बहुत ज़रूर खा लेना चाहिदा है, ताकि असी रात दा खाना बहुत रात दा पोजन सात वजे तो बाद नहीं करना, ते रात नू दस वजे तक अपना सौ जाना है, ते रात दा पोजन हलका होना चाहिदा है, तुसी एक कारके देखो, होर कोई प्रहेज ना करो, तावी तो अड़ी बिमारियां पंजात उ साथ प्रतिशत ठीक हो जान गिया, एसी साढ़ी आज दी रेसिपी, तो अनू किस तरह दी लगी कमेंट सेक्शन दे विच जरूर दसना, ए अपनी वेट लॉस जरनी दे विच दे रोग मुक्त जरनी दे विच एनू जरूर शामिल करना, मैं फेर मिलांगी एक होर नवी रेसिपी देनाल, ताद तक लेई सच एकाल